अस्सलामु अलेकुम वरहमतुलाहिव बरकातु हूँ दोस्तो मैं हूँ फैद मलिक और आप देखना है हमारा यूटूब चैनल इस्लामिक दुनिया तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक गुजारिश करता हूँ अगर आप हमारे चैनल पर पहली बाराएं हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल का आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि हमारी हर नहीं आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिलती रहे चलिए एक वीडियो शुरू करते हैं बिस्मिल्लाही रख्मानी रहीम अस्सलाम अरेकूं वर्हमतु लिल्ही वबरकातू दोस्तो आज की वीडियो रिस्क के हवाले से माल दौलत के हवाले से बहुत ही ज्यादा मुझरब वीडियो है एक चोटा सा अमल है और एक सिर्फ लोंग के दाने के उपर आपने दम करना है इन्शालला हुल लज़ी आप खुद देखेंगे घर के अंदर कितना पैसा कितना माल दौलत हासिल होगा कि जिन्दगी बर संभाल नहीं पाओगे तो कौन सा अमल लौंग के उपर करना है वो मैं आपको इस वीडियो में शेर कर रही हूँ और महरबानी करके आप ये अमल ज्यादा से ज्यादा लोगों में शेर करें ताकि उनकी जो भी रिस्क के हवाले से मौल दौलत के हवाले से जो भी परिशानी होगी इंशालला वो जल्दी खतम हो जाएगी दोस्तों खामोशी के साथ आपने आराम से बैठ कर ये अमल करना है एक लोंग लें और उसको दम करें तीन दिन लगतार आपने उसको दम करना है कोई भी टाइम आप रख सकते हैं सबसे बहतरीन वक्त फजर का वक्त और मगरिब का वक्त है फजर के बाद इसके अलावा कोई भी टाइम आप रख सकते हैं तीन दिन लगतार लोंग के उपर एक छोटी सी सूरत पढ़कर दम करें वो कौन सी सूरत है मैं शेयर कर देती हूं और जब आप दम कर लेंगे उसको आपने किसी ग्रीन कपड़े में लपेट कर यानि कि हरे रंके कपड़े में लपेट कर फिर घर के अंदर जहां भी आप पैसे रखते हैं जेवर वगेरा रखते हैं यानि कि अपनी तिजोरी में जो भी जगा है आपने लोंग को उस जगा रख देना है मर्द हजरात उसको जेब में रख सकते हैं या अपने वालिट में पर्स में रख सकते हैं औरते अपने पर्स के अंदर रख सकते हैं ठीक है इंशालला आप इसको आजमाएं और आप इससे मायूस कभी नहीं होंगे तो वो कौन सी सूरत है वो सूरत है सूरत अलकौसर सूरत अलकौसर रोजाना किसी भी वक्त आप पढ़ सकते हैं सेवन्टी नाइन मरतबा पढ़कर आपने लौंग के उपर दम करना है शुरू और आखिर में 11-11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़नी है इंशालला चन्दिनों के अंदर आपका दोलत वालों में शुमार होगा अल्ला ताला आपको इतने मालो दोलत से नमास देगा दोस्तों अमीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और शेयर करें अपने बहुत सारा खयार रखें अपने दौाओं में याद रखें पांच वक्त के नमास पढ़ें अल्ला हाफिज